हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं गुड़ के जर्दे की रेसिपी। इसको बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है और खाने में भी ये zarda बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए हमें इसे किस तरीके से बनाना है तो वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक बड़ा बाउल लिया है और इसमें एक गिलास हमें चावल ऐड करने हैं। यहाँ पर मैंने ये गोल्डन सेला राइस लिए हैं और इसको हमें भिगोकर रख देना है। पहले साफ़ करके धो लेना है और इसको हमें आधा घंटे के लिए भिगोकर ऐसे ही रख देना है। और ये मेज़रमेंट के हिसाब से 300 ग्राम चावल हैं। आधे घंटे बाद हमें गैस पर भगोना रखना है और इसमें हमें आधे भगोने के इतना पानी लेना है भगोने में और इसमें अब हमें फूड कलर ऐड करना है। तो मैंने थोड़ा सा फूड कलर ऐड करा है। यहाँ मैंने येलो कलर का फूड कलर लिया है, इसको ऐड कर दिया है। अगर आपको यहाँ पर फूड कलर थोड़ा हल्का लगता है तो आप थोड़ा और ऐड कर सकते हैं इसमें। वैसे ये इतना सही है, अच्छे से मिल भी गया है। तो देखिए आधा घंटा हो गया था, चावल अच्छे से फूल गए हैं, भीग गए थे, तो इसका पानी मैंने निकाल दिया है चावल का। चावल इसमें हमें ऐड कर देने हैं और इसको हमें देखिए हल्के हाथों से चलाकर फिर बस गैस पर मीडियम फ्लेम पर ऐसे ही पकने देना है ढककर, जब तक चावल अच्छे से गल नहीं जाते। तो जब तक उधर चावल हमारे बन रहे हैं, गल रहे हैं, जब तक हमें गुड़ को मेल्ट कर लेना है। तो एक भगोना रखना है गैस पर और थोड़ा सा पानी ऐड करना है एक कटोरी के इतना, और इसमें 250 ग्राम मैंने गुड़ लिया है, तो इसको हमें अच्छे से मेल्ट कर लेना है। तो देखिए गुड़ भी अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो अब गैस की फ्लेम को हमें ऑफ़ कर देना है और इसको हमें गुड़ को छान लेना है। अभी गरम-गरम ही छान लेना है इसको एक बाउल में। तो देखिए इसको हमने छान लिया है। अब हमें इसे एक तरफ रख देना है और अब हमें चावल देखने हैं। तो अभी हमें चावल थोड़े से कच्चे लग रहे थे, तो पाँच मिनट बस अभी हमें और इन्हें पकने देना है। तो जब तक हमें इधर गैस पर कढ़ाई रखनी है और इसमें दो चम्मच cooking ऑयल ऐड करना है और ऑयल को हमें गर्म होने देना है। तो देखिए ऑयल गर्म हो गया है। अब इसमें हमें तीन हरी इलायची और दो लौंग इसको ऐड कर देना है और जो हमने गुड़ छाना था उसको ऐड कर देना है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो अब हमें गैस की फ्लेम को लो कर देना है और उधर हमें चावल को देखना है। तो एक चावल हम पहले चेक करके देखते हैं कि ये गल गए हैं या नहीं। तो देखिए चावल अच्छे से गल गए हैं। तो बस गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और चावल का पानी हमें निकाल देना है। देखिए हमने निकाल दिया है, एक छन्ने में हमने निकाल लिए हैं चावल। तो अब चावल को हमें कढ़ाई में ऐड कर देने हैं। सारे चावल कढ़ाई में ऐड करने के बाद हमें इसे पहले तो अच्छे से देखिए हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है इस तरीके से, और उसके बाद हमें इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए ढककर ऐसे ही पकने देना है।
तो देखिए दस मिनट हो गए हैं, अब हमें चेक करना है। तो अभी इसमें आपको दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा पानी है। तो अभी हमें इसे पाँच मिनट के लिए और पकने देना है। तो उससे पहले हमें इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऐड करने हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गोला, बादाम और काजू लिए हैं, इनको ऐड कर दिया और इसे खूब अच्छे से मिक्स कर लेना है। और बस अब इसे हमें ढक देना है और ढककर हमें इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देना है। देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, अब हमें चेक करना है। देखिए पानी सूख गया है, चावल भी हमारे अच्छे से बन गए हैं, एकदम खिले खिले। तो बस अब हमें गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसको हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। तो कितने बढ़िया हमारे ये gudkechawal बनकर तैयार हुए हैं। आप भी इस तरीके से एक बार घर पर ज़रूर बनाएं और हमें कमेंट्स में बताएं। बहुत ही बढ़िया बनते हैं और इनको बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.